रिती के रसोई में आज हम बनाएंगे बेसन पेडा यह बहुत बहुत टेस्टी मिठाई है खाने में बहुत अच्छी लगती है और सबसे बड़ी बात कि 15 मिनट में बनके त्यार हो जाती है कम टाइम कम मेहनत और बहुत ही स्वादिश्ट मिठाई बनती है तो चलिए हम बना आधा कप घी और यह पांचे काजू, पांचे बदाब और पांचे पिस्ता है इसको हमने बारिक बारिक काट लिया है और हमने आधा चमच इलाइची पाउडर लिया है तो चलिए अब हम सुरू करते हैं बनाना गैस पे कड़ाई रखेंगे और अब हम यह कड़ाई में घी डाल देंगे यह हमारा 125 से मिल घी है और इसमें से हम एक दो चमच बचा लेंगे बाद में डालेंगे और थोड़ा सा मेल्ट होने देंगे मेल्ट होने के बाद हम यह एक कप बेसन इसमें डाल देंगे और आधा कप मैदा दोनों डाल देंगे और दोनों डाल के हम अच्छे हुए देखिए दो मिनट हो गए हमारे फिर यह जो बचा हुआ घी है न वह हम डाल देंगे सारा और ऐसे लगतार चलाते हुए हम भूनेंगे और ध्यान रहे लो फ्लेंपे भूनना है नहीं तो आपका बेशन जल जाएगा तो फिर खाने में अच्छा नहीं लएगा टेस्ट खराब हो जाएगा और जब यह भून जाएगा न वेसन तो इसमें से अच्छी कुस्बू आने लगती है तो समझ जाईए कि हमारा वえば भून गया और कलर भी चेंज हो जाता है तो यह देखिए हमारे तीन से चार मिनट भूनते हुए हो गए इसमें से अच्छी कुस्बू आ रही है और color भी इसका change हो गया है आप देख सकते हैं इसका हम color निखारने के लिए थोड़ा सा हम हलदी डालेंगे एक से दो पिंच के करीब डाल के चलाइंगे हलदी के जगह पे आप जायें तो food color भी थोड़ा सा डाल सकते है पर हमें नेचुरल रखना है तो हम हल्दी डालेंगे हल्दी से भी बहुत अच्छा कलर इसका आ जाता है तो डालके हम लगतार फिर से चलाएंगे और इसको भूनने में 8-9 मिनट आराम से लग जाता है लोफलेम पे और यह हमारा भून चुका है देखिए और अब हम इसमें इलाइची पाउडर डाल देंगे आधा चम्मच गैस को बन कर देंगे और अभी हम चलाते रहेंगे क्योंकि हमारी कड़ाई गरम है न तो हम थोड़ा चलाते रहेंगे ताकि हमारा जलेना नहीं तो ज्यादा कड़ाई गरम रहता है तो जलने का भी डर रहता है और अब हम इसको गेज से उतार लेंगे और एक बर्तन में इसको निकाल लेंगे ताकि हमारा जल्दी से ठंडा हो जाए और इसको आराम से 1.5 घंटे के लिए हम इसको ठंडा होने देंगे बिलकुल भी थोड़ा भी गरम नहीं होना चाहिए तब इसमें हम सकर मिलाएंगे, यह देखिए हमारे ठंडा होते हुए एक से देड़ घंटा हो चुका है, यह ठंडा पुरी तरह से हो चुका है, अब हम इसमें सकर मिलाएंगे, जो हमने लिया था, यह हमारा एक कप पीसा हुआ सकर है, इसमें डाल देंगे और डालके अच्छे से म लाएंगे पूरा हम डाल देते हैं पूरा आराम से इसमें लग जाएगा और अब हम इसमें ड्राइफ रूट डाल देंगे जो काजो पिस्ता और बदाम हमने काटके रखा था वो डाल देंगे अगर बाई चांस आपका डो गीला लगे तो उसमें थोड़ा सा बेसन भून के डाल दें या फिर सक्कर पिस्के डाल दें अगर ज्यादा सक्कर पसंद है तो सक्कर पिस्के डाल दें और नहीं तो बेसन थोड़ा सा भून के डाल दें तो आपका डो सही हो जाएगा और यह हमारा ठीक है यह हमारा सही है तो अब हम इसका पेड़ा बना लेंगे तो थोड खरबूजे कभीज लगा देंगे और यह बहुत आसान है बनाना आप देख सकते हैं देखी रहे हैं कितना जल्दी से 8-9 मिनट में भून गया और उसके बाद ठंड़क करने के लिए रखा और फिर हमने ऐसे पेडा बना दिया कभी भी आप कोई भी तेवार पे ऐसे बना सकते हैं बहुत जल्दी बन जाता है तो लीजिए हमारा बेशन पेडा बनके तयार है देखिए कितने सुंदर दिख रहे हैं उससे कहीं ज्यादा खाने में बहुत स्वादिश्ट है कम टाइम कम मेहनत में यह पेडा बनके तयार हो जाता है और यह एकदम सौफ्ट नरम बनता है एकदम देखिए कितना सुंदर बना हुआ है और एकदम पेड़े की तरह इसका टेक्चर आया है देख सकते हैं तो आप इसे जरूर ट्राई करें हमें पूरी उमेद है कि आपको ये पेड़ा बहुत पसंद आएगा और हमें कमेंट में बताएं कि ये रेश्पी आपको कैसी लगी अच्छा खाएं सुस्त रहें मस्त रहें मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई एंटे क्या और हां लाइक सेर सब्सक्राइब एंड फॉलो करना बिलकुल ना भूले